नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Niyojan niti के विरोध में Jharkhand में 48 घंटे का बंद, सड़कों पर उतरे छात्र। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के आह्वान पर 60-40 Niyojan niti के विरोध में 48 घंटे के लिए Jharkhand बंद किया गया। Ranchi में सुबह से ही बस सेवा प्रभावित रही। Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन के अध्यक्ष देवेंद्र नाथ महतो के साथ अन्य सदस्य शनिवार सुबह से ही शहर के विभिन्न जगहों पर जाकर दुकानदारों और वाहन चालकों से बंद समर्थन की अपील की। सभी छात्र नेताओं ने खादगड़ा बस स्टैंड पर जाकर बसों की आवाजाही बंद रखने की अपील करते दिखे। वहीं छात्रों ने आने जाने वाली बसों को रोकने का प्रयास भी किया। हालांकि अहले सुबह जो बसें बाहर से आई उसे बंद के असर से दूर रखा गया। वहीं सभी छात्र नेताओं ने राज्य सरकार की Niyojan niti के विरोध में नारे लगाते दिखे। इस दौरान उन्होंने सभी बस एसोसिएशन, ट्रक एसोसिएशन, दुकानदार संघ, बाजार समितियों को बंद में सहयोग करने की अपील की है। देवेंद्र नाथ महतो ने कहा है कि 31 दिवसीय महाजनांदोलन के प्रथम चरण में 42 सत्ता पक्ष के विधायक समेत कुल 72 विधायकों और 13 सांसदों ने लिखित समर्थन दिया है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand के लोगों को दो दिन बाद यानी सोमवार से गर्मी से राहत मिलने की उम्मीद है। आईएमडी ने कहा है कि Jharkhand में 12 जून से प्री मानसून बारिश शुरू हो सकती है। इस दौरान राज्य के उत्तरी, पूर्वी और मध्य भागों में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बता दें कि भारी बारिश के साथ मानसून गुरुवार को केरल पहुंच गया है। शुक्रवार को मानसून ने पूर्वोत्तर में भी दस्तक दे दी है। मौसम वैज्ञानिकों का अनुमान है कि शनिवार से बारिश और बढ़ सकती है। वहीं उत्तर बंगाल और सिक्किम के कई इलाकों में रविवार और सोमवार को 70 से 110 मिलीमीटर बारिश होने की संभावना है। इधर अगले कुछ घंटों में मौसम तेजी से बदलने के आसार हैं, जिसका आंशिक असर Jharkhand में भी देखने को मिल सकता है। दरअसल आईएमडी ने चक्रवाती तूफान बिपरजॉय के अगले 24 घंटे में और तेज होने का आसार जताए हैं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बजने लगी पानी की घंटी। केरल और कर्नाटक की तर्ज पर अब Jharkhand के सरकारी स्कूलों में भी पानी पीने की घंटी बजने लगी है। इसका मकसद है कि बच्चों में पानी की कमी न हो। स्कूली शिक्षा और स्वच्छता विभाग के निर्देश पर स्कूलों में बच्चों को पानी पीने के लिए प्रेरित किया जा रहा है। खास बात यह है कि पानी पीने के लिए स्पेशल घंटी बजाई जा रही है। बता दें, पाँच मिनट का ब्रेक दिया जा रहा है, जिसका नाम है पानी की घंटी। डॉक्टरों का मानना है कि बच्चों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए पर्याप्त मात्रा में पानी पीना जरूरी है। आज की लाइफ स्टाइल में बच्चे भी काफ़ी व्यस्त हो गए हैं। बच्चे जब बीमार पड़ते हैं तो उनमें पानी की कमी पाई जाती है। इससे शारीरिक व मानसिक तौर पर भी कमज़ोर होते हैं। विद्यार्थियों की बेहतर सेहत के लिए ही यह निर्णय लिया गया है।
15 जून को विधि व्यवस्था की समीक्षा बैठक करेंगे Cm Hemant सोरेन। Jharkhand में विधि व्यवस्था को लेकर Cm Hemant सोरेन ने 15 जून को समीक्षा बैठक करेंगे। इस बैठक में सभी बड़े पुलिस अधिकारी शामिल होंगे। इससे पहले डीजीपी 12 सभी जिलों के एसपी और वरीय पुलिस अधिकारियों से बात करेंगे। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 15 जून को राज्य की विधि व्यवस्था की समीक्षा करेंगे। पुलिस मुख्यालय के द्वारा इस संबंध में Jharkhand के सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों को पत्र भेजकर सीएम समीक्षा की जानकारी दी गई। 15 जून को मुख्यमंत्री नक्सल, संगठित आपराधिक गिरोह, अवैध खनन, नारकोटिक्स के साथ साथ कई दूसरे मुद्दों की भी समीक्षा करेंगे। मिली जानकारी के अनुसार सीएम के समीक्षा के बिंदुओं को तय कर लिया गया है। विधि व्यवस्था को लेकर सीएम समीक्षा तो करेंगे ही, इसके अलावा राज्य में अवैध खनन अवैध खनन से हो रहे हादसों की भी समीक्षा की जाएगी। राज्य समन्वय समिति की बैठक संपन्न, राज्यपाल को फिर से विधेयक भेजने की तैयारी। Jharkhand में राज्य समन्वय समिति की बैठक संपन्न हुई। पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन की अध्यक्षता में उनके आवास पर इसका आयोजन हुआ। राज्य समन्वय समिति की बैठक में Jharkhand में सरना धर्म कोड लागू करने के लिए राज्य सरकार से उच्च स्तरीय समिति की गठन की अनुशंसा की गई। यह उच्च स्तरीय समिति राष्ट्रपति तथा प्रधानमंत्री से मिलकर सरना धर्म कोड को लेकर राज्य सरकार द्वारा भेजे गए प्रस्ताव पर सहमति देने की मांग करेंगी। बता दें, इस बैठक में राज्य सरकार द्वारा विधानसभा से पारित कराए गए उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान आधारित स्थानीयता संबंधी विधेयक, ओबीसी आरक्षण बढ़ाने संबंधी विधेयक सहित राज्यपाल द्वारा लौटाए गए सभी विधेयकों पर पुनर्विचार कर उसे फिर से राज्यपाल को भेजने की अनुशंसा की गई है। साहेबगंज जिला मुख्यालय में असरदार रहा Jharkhand बंद। Jharkhand स्टूडेंट यूनियन के आह्वान पर दो दिवसीय Jharkhand बंद पहले दिन जिला मुख्यालय में असरदार रहा। छात्र खतियान आधारित Niyojan niti को लागू करने और बिना Niyojan niti बनाए सरकार द्वारा निकाली गई वैकेंसी को रद्द करने की मांग को लेकर सड़क पर उतर गए हैं। बता दें, Jharkhand बंद का ग्रामीणों क्षेत्रों में असर नहीं है। वहीं शनिवार की सुबह आदिवासी हॉस्टल के छात्र छात्राओं ने छात्र नायक मनोहर टुडू के नेतृत्व में जगह जगह पर बैरिकेडिंग कर सड़क जाम कर दिया। शहर के ग्रीन होटल मोड़, टमटम स्टैंड, पटेल चौक, साक्षरता चौक सहित कई अन्य स्थानों पर भी छात्र छात्राओं ने सड़क जाम कर दिया। वाहन चालकों को रोका जा रहा है। ट्रेन से उतरने वाले यात्रियों को भी दूर जाकर टोटो पकड़ना पड़ रहा है। Jharkhand में बालू खनन बंद, एनजीटी ने लगाई रोक। Jharkhand में 10 जून से बालू घाटों से बालू की निकासी पर रोक लग गई है। बता दें कि यह रोक 15 अक्टूबर तक जारी रहेगी, यानी इस दौरान राज्य के किसी भी घाट से बालू की निकासी नहीं हो सकती। निकासी करने पर खनन विभाग की ओर से कार्रवाई की जाएगी। इधर राज्य में अब तक बालू घाटों का टेंडर पूरा नहीं हो सका है। उन्नीस जून तक राज्य के नौ जिलों के करीब 40 बालू घाटों से बालू की निकासी की गई है। जेएसएमडीसी के एमडी अमित कुमार ने बताया है कि निगम के पास 50 लाख सीएफटी बालू है। वहीं पिछले साल की तुलना में इस बार दोगुना से अधिक बालू का स्टॉक है।
Jharkhand राज्य समन्वय समिति की बैठक पर बीजेपी का प्रहार। Jharkhand सरकार के द्वारा गठित समन्वय समिति की पहली बैठक हुई। इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर बातचीत की गई, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने इस बैठक पर अपना प्रतिक्रिया दी है और बैठक को औपचारिकता करार दिया है। बता दें, Jharkhand के बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने समन्वय समिति की बैठक पर कड़ा प्रहार किया है। बीजेपी ने कहा है कि इस बैठक ने राज्य के सवा तीन करोड़ जनता की उम्मीदों पर पानी फेर दिया है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि बैठक केवल औपचारिकता मात्र बनकर रह गई। साथ ही उन्होंने कहा है कि राज्य के कई मुद्दों को इस बैठक में नहीं रखा गया। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार, महिला उत्पीड़न, हत्या, जमीन घोटाला, खनिजों की लूट जैसे कई विषय पर बातचीत होनी चाहिए थी, लेकिन बात नहीं हुई। साथ ही बीजेपी ने कहा है कि इस बैठक में Niyojan niti और स्थानीय नीति पर समन्वय समिति ने खुद अपनी सरकार को ही आईना दिखाया है। साठ चालीस के विरोध में Jharkhand बंद। साठ चालीस Niyojan niti के विरोध में Jharkhand स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से दो दिवसीय Jharkhand बंद 10 और 11 जून 2023 को बुलाया गया है। Jharkhand बंद को सफल बनाने के लिए बंद समर्थक छात्र नेता सड़क पर उतरकर विरोध कर रहे हैं। बता दें, Ranchi की सड़कों पर बंद समर्थकों ने टाटा Ranchi हाईवे पर टायर जलाकर विरोध किया और जमकर नारा लगाया कि साठ चालीस नहीं चलतो नहीं चलतो। वहीं बंद समर्थकों ने सुबह से जितनी भी दुकानें खुली थी सभी को बंद करवाया गया। Ranchi में Jharkhand बंद का व्यापक असर देखा गया। सड़क पर उतरे छात्रों ने विरोध किया, जिसके बाद सड़क जाम हो गया। Jharkhand में भीषण गर्मी के कारण स्कूलों को बंद करने की मांग। 15 जून के बाद ही पूरे राज्य में लोगों को गर्मी से हल्की राहत की उम्मीद है। बता दें, जमशेदपुर में 43 से 44 डिग्री की भीषण गर्मी व हीट वेव चलने पर कोल्हान आयुक्त मनोज कुमार ने शनिवार से लेकर 17 जून तक कोल्हान की तीनों जिलों की सभी सरकारी व सभी निजी स्कूलों के संचालन के समय में बदलाव का आदेश दिया है। स्कूलों के अलावा आंगनबाड़ी केंद्रों के समय बदलाव का आदेश दिया गया है। बता दें, शनिवार से एक सप्ताह तक के लिए यह आदेश प्रभावी होगा। वहीं आयुक्त श्री कुमार ने शुक्रवार को ही पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां जिले के डीसी को भेजकर आदेश का अनुपालन सुनिश्चित कराने को कहा है। गढ़वा के बभनी खाड़ डैम में डूबने से तीन बच्चों की मौत। गढ़वा के श्री बंसीधर नगर में डैम में डूबने से तीन बच्चों की मौत हो गई है। घटना नया खाड़ स्थित बभनी खाड़ डैम का है। बताया जा रहा है कि नहाने के दौरान डूबने से तीनों बच्चे की मौत हो गई। घटना शनिवार यानी सुबह साढ़े नौ बजे की है। मृतकों में नगर उंटारी थाना क्षेत्र के जंगीपुर निवासी मुन्ना राम का सात वर्षीय बेटा अंकज उरांव, वहीं गढ़वा थाना क्षेत्र के कुशमाहा निवासी मुन्ना उरांव का नौ वर्षीय बेटा सोनू उरांव और गंजीपुर निवासी जवाहर उरांव की तेरह वर्षीय बेटी रूपा कुमारी का नाम शामिल है।
अपराध और विधि व्यवस्था पर राज्य स्तरीय बैठक जल्द। Jharkhand में सरकार के स्तर पर बहुत जल्द ही अपराध व विधि व्यवस्था पर सभी जिलों के उपायुक्तों व पुलिस अधीक्षकों की राज्य स्तरीय बैठक होनी है। इस बैठक को देखते हुए Jharkhand पुलिस मुख्यालय ने तैयारी भी शुरू कर दी है। पुलिस मुख्यालय ने 9 जून को सीआईडी के डीजी सहित सभी जिलों के एसएसपी, एसपी को जारी पत्र में इसका जिक्र किया है। जिलों से पुलिस मुख्यालय ने 11 जून तक हर हाल में बैठक के एजेंडे से संबंधित रिपोर्ट मांगी है। सभी जिलों को बैठक के एजेंडे से अवगत करा दिया गया है, जिसके अनुरूप ही रिपोर्ट की मांग की गई है। हब्बा डब्बा जुए का खेल रोकने गई पुलिस पर पथराव। Jharkhand में पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगांवा थाना अंतर्गत ग्राम करिका में बिरसा मुंडा के शहादत दिवस के अवसर पर आयोजित मेले में शुक्रवार की देर रात बंदगांवा पुलिस और ग्रामीणों के बीच झड़प हो गई। इसमें एक जवान का माथा फट गया है तथा बाकी को मामूली चोटें आई है। विधि व्यवस्था संधारण हेतु अवैध रूप से हो रहे हब्बा डब्बा जुए को रोकने के लिए बंदगांवा पुलिस शुक्रवार की देर रात ग्राम करिका गई थी। इसमें मेले में उपस्थित ग्रामीणों द्वारा विरोध किया गया एवं पुलिस पर पत्थरों एवं डंडों से हमला कर दिया गया। ग्रामीणों को भारी पड़ता देख पुलिस को अपने बचाव के लिए फायरिंग भी करनी पड़ी है। मनरेगा योजनाओं में गड़बड़ी, दो रोजगार सेवक बर्खास्त। मनरेगा योजनाओं में अनियमितता और गड़बड़ी करने के मामले में दो रोजगार सेवक और एक मुखिया पर गाज गिरी है। सदर प्रखंड अंतर्गत मंगरोडीह पंचायत के रोजगार सेवक विजय कुमार वैद्य को बर्खास्त किया गया, जबकि मुखिया आशा देवी का वित्तीय पावर जब्त किया गया। जीतपुर पंचायत के रोजगार सेवक तबारक हुसैन को भी बर्खास्त किया गया। उपायुक्त नमर प्रियेश लकड़ा ने यह कार्रवाई की है। इसको लेकर शुक्रवार को आदेश जारी किया गया है। स्पाइक होल्स के सहारे नक्सली लड़ रहे अंतिम लड़ाई। पश्चिमी सिंहभूम में पिछले पंद्रह दिनों से नक्सलियों के विरुद्ध ऑपरेशन क्लीन चलाया जा रहा है। वहीं घने जंगलों में छिपे नक्सली स्पाइक होल्स के सहारे अपनी अंतिम लड़ाई लड़ रहे हैं। स्पाइक होल्स के सहारे नक्सली सुरक्षा बलों को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। बता दें, कोल्हान के घने जंगलों और बीहड़ों में सुरक्षा बलों और नक्सलियों के बीच शाहमात का खेल पिछले आठ महीने से जारी है। सुरक्षा बल नक्सलियों पर लगातार हावी हो रहे हैं। नतीजा, अपने आप को बचाने के लिए नक्सली अब ताइवान की युद्ध प्रणाली अपनाकर जवानों को नुकसान पहुंचाने की साजिश रच रहे हैं। इसके लिए नक्सली स्पाइक होल का प्रयोग कर रहे हैं। स्पाइक होल की प्रणाली में भी नक्सलियों ने बदलाव लाया है। नक्सली ऐसे स्पाइक होल का प्रयोग कर रहे हैं जो मेटल डिटेक्टर की पकड़ में न आ सके। इसके लिए वे बांस का प्रयोग कर रहे हैं जो जंगलों में भरपूर मात्रा में मौजूद है।
सोमवार से नवनिर्मित भवन में शुरू होगी सुनवाई। 12 जून से Jharkhand हाईकोर्ट के नए भवन में सुनवाई शुरू हो जाएगी। पहले दिन संविधान पीठ Jharkhand एजुकेशन ट्रिब्यूनल से जुड़े मामले की सुनवाई करेगी। अगर आपको किसी केस के सिलसिले में Jharkhand हाईकोर्ट जाना है तो भूलवश डोरंडा न जाए, क्योंकि वहां का लाल बिल्डिंग अतीत के पन्नों में समा गया है। अब केस के सिलसिले में धुरवा जाना होगा। वहां नवनिर्मित भवन में सोमवार 12 जून से नियमित सुनवाई हो रही है। पहले दिन ही जेट यानी Jharkhand एजुकेशन ट्रिब्यूनल से जुड़े मामले की सुनवाई संविधान पीठ करेगी। Chief justice Sanjay Kumar Mishra, justice Ratnakar Begada, justice Deepak Roshan, justice Anubha Rawat Chaudhary और जस्टिस नवनीत कुमार की संविधान पीठ जेट मामले में दो कोर्ट के अलग अलग फैसले पर सुनवाई करेगी। Jharkhand राज्य समन्वय समिति की बैठक में 12 एजेंडे पर चर्चा। राजधानी में मोराबादी स्थित झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन के आवास पर शनिवार को Jharkhand राज्य समन्वय समिति की बैठक संपन्न हुई। इस बैठक में सरना धर्म कोड, ओबीसी आरक्षण, मॉब लिंचिंग कानून, ऊर्जा के क्षेत्र में राज्य को आत्मनिर्भर बनाने, खास महल की जमीन पर वर्षों से रह रहे लोगों की समस्याओं के निष्पादन सहित कई मुद्दों पर बृहत रूप से चर्चा हुई। इसके साथ ही समिति में लिए फैसले से सरकार को अवगत कराने का फैसला लिया गया। बता दें, Jharkhand राज्य कोऑर्डिनेशन कमेटी की बैठक में फैसला लिया गया कि सरना धर्म कोड को लागू करने के लिए केंद्र सरकार से दोबारा आग्रह किया जाएगा। Jharkhand में 60-40 Niyojan niti पर सियासत तेज। Jharkhand में सियासत का बड़ा मुद्दा Niyojan niti रहा है। राज्य गठन के बाद से राजनीतिक दलों के लिए खास रहा यह मुद्दा सुलझने की बजाय उलझता ही जा रहा है। यही वजह है कि आज एक बार फिर Jharkhand के छात्र सड़कों पर हैं और राजनीतिक दल एक दूसरे पर आरोप लगाने में व्यस्त हैं। Jharkhand के छात्रों ने वर्तमान 60-40 Niyojan niti के खिलाफ दो दिनों का Jharkhand बंद बुलाकर साफ कर दिया है कि अब बहुत हो गया, अब इस तरह का छलवा नहीं चलता। दरअसल Niyojan niti को लेकर Jharkhand के राजनीतिक दलों ने कभी ईमानदारी से प्रयास नहीं किया है। इतने गंभीर विषय पर सर्वदलीय बैठक बुलाकर समन्वय बनाने के बजाय हर समय सत्तारूढ़ दल अपने अपने तरीके से Niyojan niti बनाते रहे, जिस वजह से हर बार न्यायालय द्वारा इसे गैर संवैधानिक बताकर खारिज किया जाता रहा है। वंदे भारत ट्रेन के ट्रायल रन को किया गया रेशेड्यूल। Ranchi और पटना के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेन का 11 जून को ट्रायल रन होना था, लेकिन अब यह ट्रायल रन को एक दिन के लिए बढ़ा दिया गया है। मतलब यह ट्रायल रन 12 जून को किया जाएगा। बता दें, पटना और Ranchi के बीच शुरू होने जा रही वंदे भारत ट्रेन को लेकर दोनों राज्यों के लोग बेहद उत्साहित हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यह ट्रेन न सिर्फ आधुनिक सुविधाओं से लैस होगी, बल्कि यह महज छः घंटे में पटना और Ranchi के बीच की दूरी तय कर लेगी।
Ranchi में जल्द शुरू की जाएगी नमो क्रिकेट अकादमी। Ranchi में जल्द ही नमो क्रिकेट अकादमी शुरू होगी। इसमें खिलाड़ियों को निःशुल्क प्रशिक्षण मिलेगा। यह घोषणा सांसद संजय सेठ ने शनिवार को शारदा ग्लोबल स्कूल में नमो क्रिकेट कोचिंग कैंप के समापन पर की है। उन्होंने कहा है कि अकादमी में जिला व राज्य स्तर पर खेलने के लिए खिलाड़ी तैयार किए जाएंगे। उन्होंने कहा है कि प्रतिभावान आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों के लिए यह अकादमी वरदान साबित होगा। यहाँ उन्हें आगे बढ़ने का अवसर दिया जाएगा। सांसद ने कहा है कि पूर्व रणजी खिलाड़ी प्रदीप खन्ना की देखरेख में अकादमी संचालित की जाएगी। कैंप के संयोजक संजय पोद्दार ने बताया है कि इस 10 दिवसीय कैंप में चयनित 50 बच्चों ने प्रदीप खन्ना जैसे खिलाड़ी से प्रशिक्षण प्राप्त किया, जो इनके लिए लाभकारी रहेगी। Jharkhand कबड्डी टीम के लिए हुआ खूंटी के शिबू व अंजनी का चयन। पहला जनजातीय खेल महोत्सव 2023 के लिए Jharkhand में बनी कबड्डी टीम में खूंटी के दो खिलाड़ियों का चयन किया गया। इनमें तोरपा प्रखंड के जारी गांव की अंजनी कुमारी और कर्रा की दिवरी गांव के शिबू होरो के नाम शामिल हैं। बता दें कि 9 से 12 जून 2023 तक Kalinga institute of social science Bhubaneswar Orissa में इस प्रतियोगिता इन दोनों खिलाड़ियों के द्वारा बेहतर प्रदर्शन किए जा रहे हैं। खूंटी जिला कबड्डी संघ ने हर्ष व्यक्त करते हुए दोनों खिलाड़ियों को स्वर्णिम भविष्य की कामना की है। संघ के अध्यक्ष एवं मुख्य कोच शिव कुमार महतो, सचिव सुमित कुमार और कोषाध्यक्ष सीता कुमारी ने खिलाड़ियों को बधाई दी है। शिक्षक संघ ने की स्कूल का समय बदलने की मांग। Jharkhand राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ का प्रतिनिधिमंडल शनिवार को उपायुक्त से मिला। भीषण गर्मी को देखते हुए विद्यालय की वर्तमान समय सारणी में परिवर्तन के लिए ज्ञापन सौंपा। संघ ने कहा है कि इस प्रचंड गर्मी में 5 जून से विद्यालय खोल दिया गया है। मौसम विभाग हर दिन अलर्ट जारी कर रहा है कि दिन में 12 बजे के बाद घर से न निकले, लेकिन विद्यालय में एक बजे छुट्टी होती है। छात्रों को तपती धूप और लू को सामना करते हुए घर जाना पड़ता है। स्कूली बच्चों को शारीरिक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अभिभावक अपने बच्चों को विद्यालय भेजने से कतरा रहे हैं, जिससे छात्रों की उपस्थिति भी कम हो रही है। धन्यवाद।